नमस्कार किसान भाइयों, इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं सब्जी में कौन सा फसल लगाने पे हमें मार्केट में अच्छी मुनाफा मिले। जब आपकी फसल मार्केट में आए तो अच्छी मुनाफा दे। ये सारी चीज़ें जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखें। तो चलिए इसमें हम शुरू करते हैं। इसमें पहली फसल है भिंडी की। जो भिंडी की खेती होती है, इसका प्रति एकड़ उत्पादन 120 से 160 कुंटल प्रति एकड़ होता है। इसकी तुड़ाई लगभग 40 से 50 दिनों के में स्टार्ट हो जाता है। इसमें लगभग लगभग किसानों को एक एकड़ में लागत लगती है 25 से तीस हज़ार रुपया। और बात और बात ये भी करें कि इसमें मुनाफा कितना होगा तो मुनाफा के बारे में दो से तीन लाख रुपए प्रति एकड़ किसानों को भिंडी की तुड़ाई के बाद इसमें मिल सकता है। दूसरी फसल है करेला की खेती। इसमें करेले की खेती बाज़ारों में इसकी मांग हमेशा से ही रहती है, इसलिए इसमें अच्छी मुनाफा कमा सकते हैं किसान भाई। अगर आप करेले की खेती एक एकड़ में करने का प्लान कर रहे हैं तो एक एकड़ की करेले की खेती का उत्पादन लगभग 100 से 155 कुंटल प्रति एकड़ होता है। जो पहली तुड़ाई इसकी मतलब फसल की पहली तुड़ाई 50 से 60 दिनों में शुरू शुरू हो जाता है। ला, लागत की बात करें तो हम 20 से चालीस हज़ार रुपये प्रति एकड़ इसमें किसानों को लागत लगता है। तो <clears throat> इसमें मुनाफा की बात तो करने से पहले हम ये बता दें कि जो करेले की खेती होती है, जो बरसात में जो मचा किसान भाई मचान के विधि द्वारा लगाकर खेती कर, करते हैं, उसमें <clears throat> किसान किसानों को जिससे आपकी लागत थोड़ी ज़्यादा होती है, लेकिन उनसे मुनाफा भी किसानों को ज़्यादा मिलता है। रही बात मुनाफे की बात हम कर रहे हैं तो एक एकड़ में लगभग दो से तीन लाख रुपए किसान भाई मुनाफा आप कमा सकते हैं। इस वीडियो में हम तीसरी फसल के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसका फसल जो फसल है खीरा। खीरा का वज़न सबसे ज़्यादा होता है, जो <clears throat> उसका वज़न ज़्यादा होने के कारण आपको मुनाफा भी अच्छा मिलता है। यदि खीरा का उत्पादन की बात करें तो एक एकड़ में उसका उत्पादन 150 से 150 के जी कुंटल प्रति एकड़ के होता है, जो पहली तुड़ाई चालीस से पैंतालीस दिन में होता है और लागत बीस से पच्चीस हज़ार रुपया इसमें लागत लगती है। ये थी तीन ऐसी फसल जिसको लगाकर आप बेहतर मुनाफा कमा सकते हैं। ये जो बताई गई फसल है किसान भाई, ये सामान्य किसान जून माह में लगाना शुरू करते हैं और आप किसान भाई मई मई महीने माह में इस फसल को लगा सक लगा देते हैं तो आपके फसलों में फूल आना शुरू हो जाता है, जिससे उनके फसलों को तैयार होने से पहले आपका फसल तैयार हो जाता है और बाज़ार में आप लाकर उसे अच्छे।